दोस्तों पिछले एक दो दिने उसे मार्केट में एक एप लॉंच हुए है जिसके बारे बहुत ज्यादा बाते हो रही है बहुत ज्यादा यह ट्रेंडिंग में चल लाया है जिसका नाम थ्रेट्स जो इंस्टाग्राम वालों का है इंस्टाग्राम का जो मालिक है मार्क जु बीदोने बीदे बनावन वाला है लेकिन जीटर कर सकते है और रीट कर सकते हैं कर सकते हैं तूटर कर सकते हैं एक लिएन को जाधा कुछ रिफ्रेस तो इसके पीछे का मकसद बस इतना ही है है कि ふीडियो के लिए और रिल्स के लिए तो ओलाटी इस चाहे तो वहां भी त्रेंट के उपर मां च्ट करते हैं वहां भी चोटा सा पोस्ट कर सकते हैं लेकि और image के लिए ये popular रहेगा और ज्यादा कुछ इस दूरों के अंदर में आपको difference देखने के लिए नहीं मिले बाहर चलिए देखते हैं कि किस तरह से आप इसके उपर में account बना सकते हैं और कैसे आप इसका यूज कर सकते हैं दोस्तों account बनाने करें सबसे पहले आपको Instagram को open करना है और यहाँ पर profile पर click करना है उपर right side में three line पर click करना है और यहाँ पर से second number में है आपको दिखी जागा Threads यहाँ पर click करना है और देखिए इस तरह से आपको एक animation होगा जो कि Threads का यह logo है यहाँ पर get Threads के उपर में click कर देना है और यह आपको Play Store पर लेकर कर चला जागा यहाँ से आप इसको install कर लेंगे या फिर डारेक्टली आप Play Store पर जागर कर कर सच करेंगे तो भी यह आज जागा यहाँ से डारेक्टली डाउड इसको कर सकते हैं दोस्तों जैसे ही डाउड हो जागा इसको आप ओपन करेंगे ओपन करने के बाद थोड़ा सा टाइम लेगा उसको पाद ओपन हो जागा यहाँ पर आपका इसी गत्रों आपको लॉगिन करना इसको किलिक कर देना है दोस्तों हमारे इस्टागराम एक लॉगिन रिक्वेस्ट वजा जिसको इसको पर फिर से मुआपर जाएंगे यहाँ पर नोटिफिकेशन में जाएंगे और यहाँ पर दिखेगा डिवाइस रिक्वेस्टिंग प आपके बाय हो है फिर कुछ लिंग लाएगा रखें जो भी आपका है प्रोफाइल होगा सब कुछ यहाँ से इंपोर्ट करेंगे तो यहाँ पर चाहिए तो अपने मन से यहाँ पर दूसरा इमेज भी लगा सकते फिर इसको यहाँ पर कंटिन्यू पर किलिक करेंगे और यह यहाँ पर जैसे ही किलिक करेंगे आप जोइन कर लेंगे और यहाँ पर नोटिफिकेशन के लिए पूछ रहा है इसको और सक्सेस्फुल यह आपका एकाउंट जो है क्रियेट हो चुका है और देख सकते हैं इस तरह का इंटरफेर्स देखने के लिए आपको दिखेगा सर् प्रफाइल होगा प्रफाइल में जासके देख सकते हैं जो भी आपने पोस्ट किया रहा है सब कुछ यहाँ पर होगा तो दोस्तों इस तरह का इंटरफेर्स आपको दिखता है आप इस तरह से अकाउंट बना के यूज कर सकते हैं